जा राम जी की दोस्तों आपका दिन मंगल में हूँ सुभ हो प्रभु से यह कामना है जैसा कि पिछली वीडियो में मैं आपको बताया था कि मैं एक आसान और सरल तरीके से आपको समझाऊंगा कि आप इस तरह से अपने जीवन में परिवर्दन ला सकते हों दिनों के आधान और यह कोई बहुत डिफिकल्ट वर्ट नहीं है अपासानी से साधान तरीके से अपने जीवन में परिवर्दन ला सकते हों आज इसी विशे पर थोड़ी चर्चा करते हैं ज्यादतर लोगों को पता है कि कौन से दिन का किस वार का स्वामी कौन है लेकिन फिल भी मैं एक थ उसका स्वामी होता है सुरी देव कि इसी तरीके से स्वामवार सुमवार यानि मं लडे उसका स्वामी हमारा होता है चे nov इसी तरीके से हमारे मंगलवार to be यानि Tuesday, Tuesday का जो स्वामी है वो होते मंगल ग्रे, लाल ग्रे, इसी तरीके से बुद्वार, बुद्वार यानि Wednesday उनके स्वामी, बुद्ग्रे, ब्रस्पतिवार यानि गुरू ब्रस्पति, यानि जूपिटर, उनके स्वामी, ब्रस्पति उनके स्वामी, ब्रस्पति उनके स् स्वामी सुक्र होता है इसी तरीके से सनी जो है उनका स्वामी सनी देव होते हैं इसी तरीके से सभी ग्रहों के साथ हो ग्रहों के स्वामी हो गए हमारे अब स्वामी तो हमें पता लग गए और आप लोगों को मुस्ली पता ही है लेकिन किस दिन कौन सा काम करे जिससे हमारी लाइब में बहुत बड़ा परिवर्द ना सके उस पर चर्चा करते हैं उधारन के तोर पर मान लिया संडे है तो संडे यानि एदवार को हमें किस टाइब के काम करने चाहिए ताकि हमारी जिवने में बड़ बड़ा परिवर्द ना सके देखो अगर आप कोई मकान की नीम रखने जा रहे है तो आप एदवार से आरंब करो अब मकान आरंब कर रहे हो संडे को कोन ओफिस जाता है तो संडे को ओफिस तो नी जाते है लेकिन अगर आप कोई एग्जमिनेशन फोम भर रहे हो तो वो आप संडे को भर सकते हो स्तीरता लाती है इचीज एक लंबे समय तक आप ठीके रहते हो इस तरह के सारे काम संड़े वो किये जाते हैं जो किसान भाईव हैं कृषिस से संबंदित कोई भी कार्य हो वो संड़े को आरंब करना चाहिए रविवार को आरंब करना चाहिए इससे आपको बहुत अच्छी फसल की प्राप्ति होगी उपनेयन संसकार कई लोग करते हैं तो उपनेयन संसकार के लिए भी रविवार का दिन सबसे अच्छा मारा जाता है ऐसा कोई भी कारे मारिसी वसिष्ट की अनुसार ऐसा कोई भी कारे जो जमीन को खोद कर किया जाता है यानि नीचे की तरफ जमीन में जाकर किया जाता है वो अगर रविवार से आरम किया जाए तो आपको बहुत सफलता मिलती है जैसे मैंने बताया क्रिशी से संबन देता अगर कोई विकारे करना हो तो वो रविवार को करो ऐसा कोई विकारे जो मजबूती लंबे समय तक टिका रहे गरों में आपने देखा पेड़ पोदे लगाते हैं और पेड़ पोदे लोगों के नहीं चलते कई लोग कहते हैं मैंने तुलसी लगाई और मेरी नहीं चली तो इस तरह कि कोई भी पेड़ पोदे जो आपको लंबे समय तक रखने हैं उन्हें हम रविवार को लगते हैं अपने गर में कोई भी पोड़ा लगा हो तो वो रविवार को आरम करो तो जाता अच्छा रहे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया हुआ कि दो चीजें बातों का द्यान रखना ऐसी चीज जो जमीन के अंदर खोद कर की जाती हूँ या ऐसी चीज जो गहराई लम्बे समय तक आपका साथ दे जैसे माकान लम्बे समय तक चलता है नोकरी वो आपकी टिक जाए लम्बे समय तक ठीक की रहे इसलिए आपको मैं ये बता रहा हूँ आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे कि सोमवार के दिन किस तरह के कारिय के जाएं जो आपके लिए बहुत सुब होगे मैं आपको कारंटी से कहता हूं सो परसेंट कारंटी से कहता हूं कि जो कारिय मैंने बता है कि रभिवार को आरंब करो इस तरह के कारिय लोग बटकते रहते हैं नीम किस तिन रखवाएं, तो वो लोग ना भटके, इसलिए अपना काम कावब करतें, इसी तरिके से जैसे माने सुमवार के आज कारिय बता है, वैसे ही अगले आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम अपने सुमवार के कारिय करें या कौन-कौन से कार्य करें जिससे कि हमारे जीवरेंगे बड़ा परिवर्तन आ सके हैं ठीक है साथ ही एक छोटी सी बात मैं आपको हर वीडियो के अंत में बताता रहूंगा जैसे सबसे पहला कार्य है आप लोगों की कोई भी कामना होगी और वो कामना पूरी नहीं होगी बहुत लंबे समय से पूरी नहीं होगी तो उस कामना की पूरती के लिए ये कोई जादू टोना नहीं है उस कामना की पूरती के लिए आपको एक साइंटिफिक रीजन बता रहा हूं सुबा जैसे ही आपकी आँख खुले उटते ही आँख बंद किये किये प्रभू का ध्यान करके आप उस काम को मन में दो रहें और सोने जब इस्तर में लेट जावाब उस समझस्ट पहले सोने से पहले भी उस काम को मन में समरंड करते हुए भगवान मेरा यह काम हो जाए ऐसा ध्यान करें उदारण के लिए किसी बच्चे की नोकरी नहीं लगरी को जोब नहीं लगरी या कोई और परिशानी है तो रात को सोने से पहले और सुबह उठने से पहले भगवान का नाम लेते हुए ध्यान करें कि है प्रभू मेरे एकारी हो जाए और आप देखना आपको जल्दी ही ब आपको जिन्दगी में बहुत बड़े परिवर्तन नजराएंगे और मैं कोई ये मतला बैसी कोई बोली हुई बात नहीं कर रहा मैंने अपनी लाइप में मैंने पहले भी बताया था पिछली वीडियो में जो मैंने अपनी चिन्दगी में प्रैक्टिकल की हुई बाते हैं म मेरा चैनल अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें बैल आइकन को दबाएं ताकि आपकी डेली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें अपने सभी यार दोस्त रिस्तेदारों के साथ शेयर करें ज्यादा से ज्यादा मेरे चैनल को लाइक करें यही जितना आप करेंगे मैं उतन कोसले किसी तरह के में पढ़ने की जुरूत नहीं है आपको मैं ऐसे ऐसी बाते बताऊंगा जो आपने ना तो कभी सुनी होंगी और ना आपने कभी इस्तेमाल के होंगी अभी तो सुरुवात है देरे देखो मैं आपको कहा लेकर जाता हूं लेकिन याद रखें कि अधिक स जड़े शात जेरां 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 जेरां